यहाँ पे मैंने देखिए दो जे रोज बनाई है, एक नंबर की रोज है, एक मैट्रिक रो है। आपको या तो नंबर्स में क्रोशिया मिलेगा या एमएम में क्रोशिया मिलेगा। अब कईयों में नंबर लिखे होते हैं, कईयों में एमएम लिखा होता है, मैट्रिक में होता है। कौन सा कितना थिक और कितना पतला चूज करना है वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। Hello friends, welcome back to simplified craft. तो चलिए आज सीखते हैं कुछ नया। और मैंने एक वीडियो अपलोड करा था क्रोशिए का, उसके ऊपर मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं कि आपने मतलब ये क्रोशिया और धागा, इसका पूरा एग्जैक्ट नंबर में आप बताइए कि किस तरह से कौन सा धागा कौन से क्रोशिए के साथ यूज किया जाता है। तो चलिए आज मैं इसी जो कंफ्यूजन को दूर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन ये धागे लिए हैं, मतलब वूल ली है तीन साइज की, और साथ में यहाँ पे मैंने मोटे में और मीडियम साइज में और बहुत कम साइज में इस तरह के मैंने क्रोशिए ले लिए हैं। ठीक है, तो चलिए जो जनरली यूज किए जाते हैं क्रोशियाज वही मैंने लिए हैं, जो वूल आप ज्यादा मोटे में, मीडियम में और पतले वाले में यूज कर सकते हैं। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे ये तीन साइज की वूल ली है। यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं ये काफी थिक वूल है। ठीक है, उसके बाद मैंने सेकेंड नंबर पे ये मीडियम साइज की वूल ली है। तो आप इन दोनों में फर्क देख सकते हैं, ये ये थिक है, ये मीडियम साइज की है और ये पतले में है। तो इससे भी पतले में काफी सारी वूल आती है। तो आपको मैं आज वही कंफ्यूजन जो आपका दूर करूंगी कि आप कौन सी ऊन के साथ कौन सा क्रोशिया यूज करें। तो चलिए ये जो हमारी तीन वूल हो गई, और इसी के अकॉर्डिंग आप देखिए अभी जो मैंने लास्ट वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने ये चीज बताई थी कि मोटे वाले धागे के साथ आपने मोटा क्रोशिया यूज करना है। तो आप इसको, उसमें मैंने ये बताया था कि आप इसको इस तरह से देख के चेक कर सकते हैं कि कितना मोटा वूल है, उसके साथ कौन से हुक जो यूज होगा, कौन से नंबर का हुक जो क्रोशिए का आप यूज कर सकते हैं। तो आपको यहाँ से देख के ही एस्टिमेट लग जाएगा। लेकिन फिर भी मुझे कुछ क्वेश्चंस आए कि नहीं, आप बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर्स में बताओ कि नंबर में कौन से नंबर में कौन सी वूल यूज की जाती है। तो चलिए आज मैं वही चीज आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे बस मैं आपको यहाँ पे तीन साइज बताऊंगी, इसके बीच में बहुत सारे वूल के साइज आते हैं, इससे मोटे वूल के साइज भी बहुत सारे आते हैं। ये जो मैंने आपको ये दिखाया है इससे मोटे साइज भी आते हैं वूल के, तो लेकिन ये जो है ये एक आ, मतलब थिक में इसको माना जाएगा, इससे दो तीन नंबर और मोटे आते हैं। ठीक है, और ये है मीडियम साइज की वूल और ये है पतली साइज की, बिल्कुल इससे पतली वूल भी आती है। तो आप अगर वो वाली वूल लेंगे तो उसके साथ कौन सा क्रोशिया यूज करेंगे वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अभी। तो यहाँ पे ये क्रोशिया मैंने ये चार ले लिए हैं, तो आपका मैं ये कंफ्यूजन अभी दूर करूंगी। यहाँ पे मैंने एक चार्ट बनाया है, ये देखिए, तो ये मैंने एक चार्ट बनाया है फ्रेंड्स, आप इसको ध्यान से पूरा समझना, उसके बाद आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा क्रोशिया चलाने के रिलेटेड, क्योंकि क्रोशिया में बहुत सारे ऐसे डिजाइन आते हैं जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और क्रोशिया से बनते भी बहुत ईजिली हैं और बहुत जल्दी बनते हैं। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो क्रोशिया सीखना भी चाहते हैं और बहुत सारी मतलब उनको क्वेश्चन रहते हैं कि किस तरह से हम इसको बनाएं, कौन सा धागा लें, कौन सा क्रोशिया लें। तो वो जो कन्फ्यूजन है वो सारे इस चार्ट के थ्रू मैं आपको आज पूरे क्लियर कर दूंगी। तो अगर आप बिल्कुल बेसिक सीख रहे हैं, बिल्कुल बिगनर्स हैं, आप मेरे चैनल पे जाके मेरे चैनल पे अपलोडेड वीडियो को चेक कर सकते हैं। बहुत सारी बेसिक वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं फ्रेंड्स, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आप वहाँ से बहुत जल्दी जो क्रोशिया चलाना सीख सकते हैं, क्रोशिया को पकड़ना, धागे को पकड़ना, कौन से किस तरह से आपने स्टार्ट करना है, किस तरह से स्टार्टिंग में जो एक चेन बनाई जाती है वो किस तरह से बनाई जाती है, तो ये सब चीज़ें ये सब मैंने अपने चैनल पे अपलोड करके रखा हुआ है। तो आप मेरे इसी चैनल पे जाके ये सारी वीडियोस देख सकते हैं और क्रोशिया चलाना बहुत ईजिली सीख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने देखिए दो जे रोज बनाई है, एक नंबर की रोज है, एक मैट्रिक रो है, ठीक है। ये एम एम की रो है, एम एम, और ये वाली नंबर्स की रो है, ठीक है। आपको या तो नंबर्स में क्रोशिया मिलेगा या एम एम में क्रोशिया मिलेगा। अब ये देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे है सिक्स एम एम, ठीक है। ये क्या है, सिक्स एम एम। ध्यान से आप देख लीजिए एक बार, ये है सिक्स एम एम, ये है आपको एम एम में ये क्रोशिया मिला है, ठीक है। ये मैंने एम एम में लिया है। अब दूसरा मैं आपको बताती हूँ, ये, ये देखिए यहाँ पे इलेवन नंबर, ठीक है। ये है नंबर, जिसके साथ एम एम लगा होगा वो एम एम वाला होगा, और जिसमें एम एम नहीं लगा है मीन्स वो नंबर वाला क्रोशिया है, ठीक है। अब कईयों में नंबर लिखे होते हैं, कईयों में एम एम लिखा होता है, मैट्रिक में होता है। तो अब आपने किस तरह से क्रोशिया को चूज करना है, आज मैं वही आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। कुछ क्रोशिया आपको नंबर्स में मिलेंगे, कुछ क्रोशिया आपको मैट्रिक में मिलेंगे, ठीक है। अब आपने कौन सा कितना थिक और कितना पतला चूज करना है वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो जब हम यहाँ स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले जो वन नंबर है, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि वन नंबर, अब मैं आपको एक चीज यहाँ पे क्लियर कर देना चाहती हूँ, वो ये चीज है कि देखिए अब ये जो नंबर और ये मैट्रिक, जो ये ऊपर के नंबर आ रहे हैं, ये सबसे मोटा वाला साइज होगा, ठीक है। सबसे थिक वाला साइज ये वाला है। यहां से आप नीचे नीचे चलते जाएंगे तो आपको ऊन का पतला साइज और क्रोशिए का पतला साइज मिलता जाएगा, ठीक है। ऊन का पतला साइज होगा तो क्रोशिए के ये पतले साइज आएंगे, मतलब सबसे छोटे साइज का क्रोशिया आपको नीचे में मिलेगा, सबसे मोटे साइज का क्रोशिया आपको ऊपर में मिलेगा, ठीक है। अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि मोटे साइज का क्रोशिया नंबर वन, ठीक है। अगर आप नंबर में लोगे वन नंबर तो समझ लो सबसे मोटी ऊन में आपको एक नंबर का क्रोशिया यूज करना है। अगर आप एम एम में लोगे सेवन पॉइंट फाइव, मतलब आपको सबसे मोटा वाला क्रोशिया सेवन पॉइंट फाइव एम एम में मिलने वाला है।
पहले इस चीज को अच्छे से समझ लो, फिर कुछ चीजें मैं और भी आपको बताऊंगी। अब उससे एक नंबर से दो नंबर थोड़ा सा छोटा आ जाएगा क्रोशिए में। तो आप दो नंबर में अगर आप लोगे तो दो नंबर है, बट अगर मैट्रिक में लोगे तो सेवन एम एम, उसके ऊपर लिखा होगा सेवन एम एम। अगर आप ये वाला दो नंबर में लोगे तो दो नंबर, अगर आप सेवन जो मैट्रिक में लोगे तो उसके साथ एम एम जरूर लिखा होगा, ठीक है। खाली अगर सेवन लिखा होगा तो वो नंबर्स में आएगा, अगर एम एम साथ में लिखा होगा तभी वो सेवन जो मैट्रिक में आएगा, ठीक है। अब ये थिकनेस कम होती जा रही है, सबसे ऊपर जो हाई थिकनेस है उसके बाद थिकनेस हमारी कम होती जाएगी क्रोशिए की। तीन नंबर में आओगे तो सिक्स पॉइंट फाइव, चार नंबर में आओगे तो सिक्स, देखिए चार नंबर में सिक्स। अब ये देखिए मेरे पास ये वाला जो क्रोशिया है ये है सिक्स एम एम, मतलब ये वाला ये वाला क्रोशिया है मेरे पास, ठीक है। और इसके साथ नंबर में कौन सा यूज होगा, फोर, ठीक है। अब देखिए ये जो six M M six metric वाला जो क्रोशिया है उसके साथ मैं ये वाली वूल यूज करती हूँ। तो आप थोड़ा सा यहां से भी एस्टिमेट लगा सकते हैं कि इस वूल के साथ ये वाला क्रोशिया चल रहा है। अब एक चीज और आप यहां से देख सकते हैं, क्या देखिए, अब जब आप इस धागे के साथ ये वाला क्रोशिया चलाएंगे तो आपको खुद ही देख के ये चीज समझ में आ जाएगी कि इसके साथ यही क्रोशिया चलेगा। कैसे, ये देखिए, जब आप इसको धागे को यहाँ पे हुक करते हैं ना इसके बीच में, तो ये देखिए आपको यहाँ पता चल जाएगा कि ये धागा एग्जैक्ट पूरा इस हुक में आ रहा है। अगर इससे मोटा होगा तो बाहर निकल जाएगा, अगर इससे पतला होगा तो बिल्कुल बीच में चला जाएगा। बट आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल हुक में एग्जैक्ट बैठा है ये धागा, इसका मतलब इस क्रोशिए के साथ यही धागा चलेगा। आप इस तरह से एस्टिमेट लगा सकते हैं, अगर आपको नंबर्स का पता ना चल रहा हो आप इस तरह से एस्टिमेट लगा सकते हैं। अब देखिए इतना इजीली ये बीच से निकल रहा है। फिर से देखिए हम सेकंड वाला लेंगे, इतना इजीली ये बीच से निकल रहा है, मतलब ये धागा आपका इस हुक में पूरा एग्जैक्ट बैठ रहा है। अब अगर मान लो कि इस हुक में आप कोई पतला धागा यूज करते हो, ये वाला धागा यूज करते हो, तो इसको कैसे चलाओगे? ये बहुत ही ज्यादा बीच में एकदम से बीच घुस जाएगा। ये देखो ये अच्छे से चलेगा ही नहीं। आप इसको चलाओगे तो भी ये मतलब अच्छे से ऐसे बना तो लोगे, ढीला ढीला बिल्कुल बनेगा, बहुत ज्यादा ढीला ढीला रहेगा। इधर देखो तो ये पूरा अच्छे से नहीं बैठेगा। तो आप एक मतलब एस्टिमेट लगा सकते हो कि क्रोशिए के साथ आपने धागे को कैसे चूज करना है। तो इस तरह से आप यहां से हुक में डाल के धागे को चेक कर सकते हो कि क्या ये धागा इस हुक में अच्छे से लग रहा है। अगर लग रहा है तो मतलब इस हुक के साथ यही धागा चलने वाला है। चलिए अब मैंने आपको बता दिया कि मेरे पास कौन सा नंबर है, मेरे पास चार नंबर है, मतलब सिक्स एम एम मेरे पास है ये वाला, और ये है चार नंबर। अगर आप नंबर्स में लोगे तो ये चार नंबर है, मतलब जो मेरे पास क्रोशिया है इससे तीन नंबर और मोटे आते हैं।
ठीक है, एक, दो और तीन, ये तीन नंबर, ये इससे, ये जो एक नंबर वाला है ये इससे बड़ा होगा, ये हुक जो होगी आगे वाली इससे बड़ी होगी इसकी, और धागा भी इसमें मोटा चलेगा। ठीक है, अब मेरे पास ये चार नंबर वाला है तो इसको टिक कर लेते हैं कि मेरे पास चार नंबर वाला है। उसके बाद ये छह एम एम में आया। अगर आपने चार नंबर लेना है तो आप मतलब बस आपको ध्यान इस बात का रखना है कि क्रोशिया के ऊपर नंबर एम एम में है या विदाउट एम एम है। अगर एम एम में है तो आपने ये वाली लाइन से चूज करना है, अगर नंबर में है, ओनली नंबर में, एम एम नहीं है, तो आपने इस लाइन से चूज करना है। ठीक है, अब मोस्टली जो मतलब क्रोशिया यूज किए जाते हैं वो चार नंबर किए जाते हैं मोटे वूल के लिए। अब उसके बाद पांच नंबर है पांच पॉइंट पांच, छह नंबर है पांच, सात नंबर है फोर पॉइंट फाइव, आठ नंबर है फोर, उसके बाद नाइन नंबर है थ्री पॉइंट फाइव, उसके बाद टेन नंबर है थ्री पॉइंट टू फाइव, ठीक है, उसके बाद इलेवन नंबर है थ्री, उसके बाद ट्वेल्व नंबर है two point fifty, thirteen number है टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव और फोर्टीन नंबर है टू एम एम। ये सबसे पतला वाला क्रोशिया आता है। ठीक है, अब देखिए मेरे पास जो सबसे पतला वाला क्रोशिया है उसके ऊपर है नंबर ट्वेल्व। ये देखिए, ध्यान से देखिए इसको, <clears throat> यहाँ पे देखिए, ये देखो, ये नंबर ट्वेल्व, ठीक है, ये नंबर है बारह। अब ये बारह नंबर है तो कौन सा क्रोशिया है मेरे पास, ये वाला। अब अगर आप इसको एम एम में लोगे तो ये कौन सा आ जाएगा, टू पॉइंट फिफ्टी एम एम। ठीक है, अब ये वाला जो क्रोशिया है इसको मैं इस वूल पे यूज करती हूँ, तो आपको मैं यहाँ पे इसका थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर कर लेती हूँ। ये देखिए हुक में आप देख रहे हैं किस तरह से ये धागा फिक्स हुआ है। बस यहीं से आपको एस्टिमेट लग जाएगा कि हाँ ये धागा इसी इसी क्रोशिए के लिए है। बहुत इजीली आप इसको चलाओगे और एकदम एग्जैक्ट ये चलेगा। ये देखिए पूरा एग्जैक्ट चलेगा और बहुत अच्छे से ये चेन बनती जाएगी। ठीक है, अब आप बस यहीं से थोड़े थोड़े से एस्टिमेट लगा के धागा और क्रोशिया चूज कर सकते हैं। अब मेरे पास एक है ट्वेल्व नंबर, उसके बाद मेरे पास एक है ग्यारह नंबर। ठीक है, ये है मेरे पास ग्यारह नंबर, ये वाला, तो ग्यारह नंबर आपका थ्री एम एम है। ठीक है, उसके बाद मेरे पास एक है टेन नंबर, वो है three point two five. According to wool thickness आप यहां पे क्रोशिया चूज करोगे। अगर बिल्कुल पतला धागा है आपका, बिल्कुल पतला धागा, जो बिल्कुल नलकी वाला धागा आता है ना, उस तरह का धागा है, तो आप चौदह नंबर में या फिर टू एम एम में ये वाला क्रोशिया ले लीजिए। अगर थोड़ा सा मोटा आ रहा है तो तेरह नंबर आएगा। अगर इस तरह की वूल आ रही है, इस तरह की, तो आ जाएगा आपका ट्वेल्व नंबर टू पॉइंट फिफ्टी वाला। अब जैसे ये देखिए, ये मीडियम साइज की वूल है, ये जो है ये मीडियम साइज की वूल है। अब इसके लिए आप यहाँ पे या तो दस नंबर या ग्यारह नंबर या बारह नंबर, बारह नंबर तो पतले के लिए हो जाएगा, यहाँ पे नौ से लेके ग्यारह नंबर तक आप चूज कर सकते हैं मीडियम साइज के लिए। अगर बहुत पतली है तो आप उसके लिए यहाँ पे बारह से लेके चौदह तक चूज कर सकते हैं। बट अगर मीडियम साइज की वूल है तो आप यहाँ पे नौ से लेके ग्यारह तक यूज कर सकते हैं, जो एक बिल्कुल मतलब नॉर्मल जो वूल होती है, जो आप नॉर्मल यूज करते हो, ये वाली।
ठीक है, अभी मैं आपको बताती हूँ जो मेरे पास दूसरे नंबर का क्रोशिया है। तो ये मेरे पास मीडियम साइज का क्रोशिया है। तो आपको मैं इसमें बताती हूँ कि ये वाली जो मीडियम साइज की वूल मैंने ली है वो इसके ऊपर कैसे बैठ रही है। ये देखिए हुक के ऊपर आप देख रहे हैं किस तरह से ये आ रही है, बिल्कुल भी ना ये मोटी है ना ये पतली है। तो पूरा हम इसको चलाएंगे तो बहुत ईजिली ये चलेगी। अगर क्रोशिया बड़ा होगा, धागा छोटा होगा तो बिल्कुल भी आप चला ही नहीं पाएंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से ये आराम से चलेगा। तो ये मीडियम साइज की वूल के लिए है मेरा ये, आप 9, 10, 11 ये मीडियम साइज की वूल के लिए ले सकते हैं, 9 से लेके 11 तक, ठीक है। और बिल्कुल पतली वूल है, और बिल्कुल पतली वूल है अगर तो 12 से लेके 14 तक आप यूज कर सकते हैं। मीडियम में 9 से लेके 11 तक यूज कर सकते हैं। और उसके बाद आप अगर ज़्यादा मोटी वूल है आपकी तो यहाँ पे आप 3, 4, 5, 5 तक, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक मोटी वूल में यूज कर सकते हैं। तो बीच के भी आप एस्टिमेट लगा सकते हैं। अब देखिए बहुत तरह की ऊन आती है, कुछ मीडियम साइज, अब जब मीडियम से लेके मोटे के बीच में आएंगी उनमें ये यूज होगा, ठीक है। तो आप मतलब उस तरह से आप एस्टिमेट लगा सकते हैं कि क्रोशिए में कौन सा आपने धागा यूज करना है। अब मैंने आपको एक ओवरऑल व्यू दिया है कि क्रोशिए के नंबर आपने कैसे चूज करने हैं। तो मोस्टली जो क्रोशिया यूज किए जाते हैं बस वो, वो यही यूज किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे 2.50 वाला हो गया, जैसे यहाँ पे 3.25 वाला हो गया, जैसे यहाँ पे 6 हो गया या 6.5 वाला हो गया, मोस्टली यही यूज किए जाते हैं। मोटे के लिए ये यूज किया जाता है, मीडियम के लिए ये वाला यूज किया जाता है, और जो पतली ऊन थोड़ी आती है उसमें ये यूज किया जाता है। जो बिल्कुल ही ज्यादा पतली हो जाती है उनके लिए ये यूज कर लीजिए आप। और बाकी ये आपको मैंने एक ओवरऑल एस्टिमेट दिया है, जितना ऊपर का नंबर होगा मोटा, जितना नीचे का नंबर होगा उतना ही पतला वाला छोटे मुंह वाला क्रोशिया होगा। जितना ऊपर जाओगे मोटे मुंह वाला क्रोशिया, जितना ही नीचे आओगे उतना ही पतले मुंह वाला क्रोशिया। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये चार्ट बिल्कुल सीधा करके रख दिया है। आप यहाँ से एक फोटो क्लिक कर सकते हैं, मतलब वीडियो में से ये एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके अकॉर्डिंग आप क्रोशिए को सिलेक्ट कर लीजिए। तो आप दुकान पर भी जाके अगर बोलेंगे कि मुझे इस नंबर का क्रोशिया चाहिए या इस नंबर का क्रोशिया चाहिए तो वो आपको दे देगा। तो ऊन आपने, मैंने आपको ये बता दिया है कि ऊन आपने कहाँ से कौन सी और कितनी सिलेक्ट करनी है। होप करती हूँ कि आपको इसके रिलेटेड सब डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट आता है तो आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं फिर से वीडियो और कोई बना के अपलोड करूंगी। बट आपका हर एक कंफ्यूजन क्लियर होना चाहिए, मेरे इन वीडियोस का यही मोटिव है। तो बिल्कुल बिगनर्स हो, मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस अपलोडेड हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं और बिल्कुल अच्छे से क्रोशिया चलाना सीख सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अच्छे से चलाइए, सीखिए। कोई भी क्वेश्चन आता है मुझे क्वेश्चन करिए, मैं उसका आपको आंसर जरूर करूंगी। चलिए फिर मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।